दोस्तो नमस्कार मैं एक मेडिकल प्रोफेशनल हूँ और आप सभी का पांच मिनिट का मुल लवान समय लूँगा तो प्लीज वीडियो को अन्त तक जरूर देखें यहां जो बिल्डिंग देख रहे हैं यहां एक मल्टी स्पेसलिटी हस्पिटल की बिल्डिंग है जो की लगबख चार साल पहले बनकर तयार है और अभी मात्र एक धाचा बनकर खड़ी है हमारे सहर में लेकिन संचालित नहीं हो पा रही है इसका कारण है फंड की कमी और वैंक ने आधे रास्ते में साथ छोण दिया और इष्टे लगा दिया दोस्तो मेरे बिचार से देश में स्वास्त और सिछा के लिए कोई व्यक्ति या संसता आगे आए और कार करती है जो देश हित में हो समाझ हित में हो और इस प्रकार की फ चाहिए दोस्तो या विचार मेरे मन में इसलिए आया क्योंकि मैं हस्पिटल में जॉब के लिए सर्च कर रहा था नियर मी हस्पिटल तब मैंने गूगल के माध्यम से इस हस्पिटल संस्था के बारे में पढ़ा जिसमें लिखा है बस स्टेंड में खड़ी है चोमन करोण की आफ़त दोस्तो यह आफ़त नहीं स्वास्थ और सिच्छा का केंद्र बनेगा जहां हम जैसे और आप जैसे हजारों बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा और दूसरी तरफ बैंक ने लोन ना चुकाने का बोलकर निलामी की बात लिखी है जो की चार साल से पूरी नहीं कर सगी और मेरा मानना है कि जब हस्पिटल पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है और संचालित नहीं हुआ तो कैसे लोन चुकाया जाएगा और इस्टे लगाने के कारण करोडों की बिल्डिंग धीरे धीरे च्छतिग्रस्त हो रही है अताह आपके माध्यम से मेरा मानना है कि इसको संचालित करने के लिए सरकार को आगे आना चाहिए अथवा सभी मिलकर हम सभी मिलकर क्राउट फंड करने में मदद करें और हमारी सरकार भी क्राउट फंड करने में मदद करें क्योंकि देश या राज में इस तरह हॉस्पिटल अथवा अन्न कोई संस्था यदि स्वास्त और सिच्छा के लिए आगे आना चाहती है तो कैसे आएगी यदि उसका सपना आइडिया दब जाएगा और साकार नहीं होगा दोस्तों फंड के कारण रुख गई है तो सभी को मिलकर संजालित करने में मदद करना चाहिए क्योंकि चोमन करोन तो क्या 100-200 करोन रुपे 81 हो जाते हैं जब देश के नागरिक फिल्म देखने में खर्च करते हैं और हम सब अकसर सुनते हैं कि फला फिल्म ने 200 करोन रुपे क माया अता इस वीडियो के मात्यम से देश के सभी नागरिक और बिजनेसमेन नेता अभिनेताओं से निवेदन है कि वा मदद करें आगे आएं क्योंकि यह वा सिनेमा हाल है जहां डाक्टर्स नर्स और अन्न सभी स्टाफ जिन्दगी बचाने के लिए 24 घंटे लाइव सो कर करते हैं जिसको संचालित करने के लिए आप सभी से निवेदन करता हूं कि एक टिकेट के रूप में फंड जरूर दें और देश के स्टार अभिनेताओं से बिसेस अनरोध है कि मेरी इस हास्पिटल रोपी सिनेमा हाल को संचालित करने में मदद करें और दोस्तों आप अपने देश के प्रधान मंत्री और मुख मंत्री से बात करके हमें फंड मिल सके तो कमेंट जरूर करें दोस्तों यदि आप प्यम केयर इस वीडियो के माध्यम से डोनेट करते हैं फंड देते हैं तो आप हमें इस प्यम केयर एप्स के माध्यम से दे सकते हैं और दोस्तों आप यह वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज मदद करें साथ ही सभी दोस्तों को सेयर करें ताकि यह वीडियो मेडिया के माध्यम से मुख मंत्री और धन मंत्री तक पहुंश सके धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत